आज भारत के प्रधान मंत्री नरेंदर मोधीं का तिहतरवा जन्म दिन है उनका जन्म 17 सितंबर 1950 को गुजराद के वड़नगर में हुआ था प्रधान मंत्री बनने से पहले नरेंदर मोधी लगबक 13 साल तक गुजराद के मुखे मंत्री रहे साल 2014 में उन्होंने भारत के प्रदान मंतरी का पदभार संभाला, आज उनके नित्रित्म में देश तेजी से तरक्की कर रहा है। पिया मोदी के नित्रित्म में भारत दुनिया में सबसे तेजी से आगे बढ़ती हुई अर्फिवस्था बन कर उभरा है। लेगिन क्या आप जानते हैं कि उनकी सेलरी कितनी है, उनके पास कुल कितनी संपत्ती है। आई आज उनके जन्म दिन पर हम आपको बताने जा रहे हैं प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी से जोड़ी कुछ खास बात है। दरसल लोगों की दिल्चस्पी की बात करें तो उनकी दिल्चस्पी इस बात में जरूर होती है कि उनके देश के प्रदान मंतरी की सेलरी कितनी, उनके पास कितनी संपत्ती है, वो कहां कहां से इंवेस्ट करते हैं। बीते साल प्रधानमंत्री कार्याले ने इस बारे में पूरी जानकारी दी थे। पतादेंगी भारत के प्रधानमंत्री की सेलरी करीब 20 लाक रुपए साल आना होती है। इस हिसाब से देखा जाए तो पीम मोदी की हर महीने की सेलरी लगभग दो लाक यास पास होगी पीम मोदी को मिलने वाली सेलरी में बेसिक पे के अलावा डेली अलाउंस सांसत भत्ता समेथ कई अनिभत्ते शामिन होते हैं प्रतानमंत्री नरेंद्र मोदी की कुल चल अचल संपत्ती का ब्योरा बीते साल 2022 में प्रतानमंत्री का रेले द्वारा जारी किया गया था ये ब्योरा मार्ट 2022 तक का है पीमो के अनुसार प्रतानमंत्री मोदी के पास कुल 2.23 लाक रुपे की संपत्ती है इसमें अधिकांश बैंक हातों में जमा राशी पियम मोदी के पास गुजरात की गादी नगर में एक जमीन थी लेकिन बाद में उन्होंने इसे दान कर दी जब नरेंदर मोदी गुजरात की मुख्यमंत्री थे उसी दुरान उन्होंने अक्टूबर 2002 में एक आवासी जमीन खरी दी थी हैरान करने वाली बात यह है कि इसमें वो तीसरे हिस्सेदार के तौर पर शामिल थी अब उनके नाम पर इस जमीन का कोई मालिकाना हक नहीं है क्योंकि उन्होंने अपना हिस्सा दान कर दिया एक रिपोर्ट की माने तो पीम मोदी के नाम पर किसी तरीके का कोई बॉंड नहीं है नहीं उनके नाम पर शेर या वीचुल फंड इसके अलावा उनके पास उनके खुद की कोई गाड़ी नहीं है मौहीं मार्च 2022 तक के संपत्री डेटा के अनुसार उनके पास एक दशमलफ साथ तीन लाख रुपए कीमत की चार सोने के अंगुखियां थी उनके सेविंग्स की बात करें तो पोस्ट आफिस में उनके पास नौ लाख पाँच हजार एक सो पाँच रुपए का नेशनल सेविंग्स सर्टिफिकेट और एक लाख नवासी हजार दिन सो पाँच रुपए की जीवन भीमा पॉलिसी है आपको बता दें कि PM मोदी दिल्ली में सरकारी आवास में रहते हैं और अपना सारा खर्च खुद बहन करते हैं एक RTI के जवाब में PMO ने बताया था कि PM बनने के बाद से नरेद मोदी ने एक भी दिन छुट्टी नहीं लिया ANP टाइम्स की रिपोर्ट